Hello students, good morning everyone. कल हमने पढ़े थे इंडिकेशन ऑफ हमारे ग्रोथ के। नेक्स्ट हम पढ़ेंगे principles of growth and development, वृद्धि एवं विकास के सिद्धांत। वृद्धि एवं विकास के निश्चित व पूर्व निर्धारित प्रक्रियाएं हैं। वे समस्त मानव जाति के लिए सार्वभौमिक होती है, यूनिवर्सल होती है। वृद्धि एवं विकास प्रक्रिया निम्नलिखित सिद्धांतों का पालन करती है। फर्स्ट है हमारे सिद्धांत मतलब प्रिंसिपल। फर्स्ट प्रिंसिपल हमारा सिर से पूंछ की दिशा में वृद्धि का सिद्धांत, प्रिंसिपल ऑफ सिफेलोकॉडल ग्रोथ। मानव जाति में शिशु का सिर वाला हिस्सा बाकी हिस्सों से पहले विकसित होता है तथा शरीर के अन्य भागों की तुलना में बड़ा होता है। क्या बोल रहा है कि जब बच्चे की ग्रोथ होनी स्टार्ट होती है तो सबसे पहले उसका जो सिर वाला हिस्सा है वो क्या होता है, सबसे पहले उसकी ग्रोथ होती है, विकसित होता है और उसके दूसरे हिस्से क्या होते हैं, बाद में विकसित होना शुरू होते हैं। शिशु विकास के क्रम में पहले सिर पर नियंत्रण प्राप्त करता है। सबसे पहले क्या करता है बच्चा, अपने सिर पर कंट्रोल करना स्टार्ट करता है, उसके बाद अपने बाकी हाथ या पाँव जो भी धड़ है, गर्दन वगैरह उन पे कंट्रोल करना स्टार्ट करता है। शिशु का धड़ तथा पैरों में वृद्धि बाद में होती है तथा हाथ पैरों का नियंत्रण भी सिर के बाद ही प्राप्त होता है। जैसे पहले हेड का, सिर का क्या होता है, उसकी ग्रोथ होती है तो कंट्रोल भी वो क्या करता है, पहले सीखता है। ऐसे ही बाद में उसके हाथ पाँव की ग्रोथ बाद में होती है तो उनका कंट्रोल भी वो बाद में ही सीखता है। तो इसी को हम क्या बोलते हैं, principle of cephalocaudal growth. Second है हमारा सरल से कठिन का सिद्धांत, principle of simple to complex. बच्चा सरल क्रियाओं को पहले सीखता था, उसके बाद कठिन प्रक्रियाओं को सीखता है। जो आसान प्रक्रिया होती है, काम होते हैं, उनको जल्दी से सीखता है और जो मुश्किल होते हैं उनको बाद में वो धीरे धीरे सीखता है। तो इसी को हम बोलेंगे सिंपल टू कॉम्प्लेक्स। थर्ड हमारा समीपस्थ से दूरस्थ दिशा की सिद्धांत, principles of proximal to distal end. वृद्धि एवं विकास की प्रक्रिया समीपस्थ से दूरस्थ दिशा की ओर चलती है। जैसे सिर का विकास धड़ से पहले एवं पैरों का विकास धड़ से विकास धड़ से पहले होता है। सिर का विकास धड़ से पहले और पैरों का विकास धड़ से पहले होता है। शिशु के प्रारंभिक भ्रूणीय अवस्था में हाथ पैरों के विकास के बाद ही प्रारंभिक उंगलियां विकसित होती है। जैसे पहले हाथ बनना शुरू होता है, उसके बाद ही क्या आती है, बच्चे की उंगलियां आती है। तो जो पहले पास का हिस्सा है ना, वो प्रोक्सिमल पार्ट, वो पहले बनता है और जो दूर का हिस्सा है वो बाद में बनता है। केंद्रीय तंत्रिका तंत्र जो हमारा सेंट्रल नर्वस सिस्टम होता है और जो हमारा पेरिफेरल नर्वस सिस्टम होता है, से अधिक विकसित होता है। तो हमारा केंद्रीय तंत्रिक विकास तो पहले बनता है, जो हमारा पेरिफेरल नर्वस सिस्टम है वो बाद में क्या होता है, विकसित होना शुरू होता है। फिर आता है हमारा फोर्थ, हमारा क्रमबद्धता का सिद्धांत, प्रिंसिपल्स ऑफ सीक्वेंस। वृद्धि एवं विकास एक निश्चित क्रम में चलने वाली क्या है, प्रक्रिया है तथा इसके समस्त आयाम एक निश्चित पूर्व निर्मित अनुक्रम में चलते हैं। जैसे बच्चे पेट के बल सरकने से पूर्व पहले घिसटते हैं, खड़े होने से पूर्व सरकते हैं, चलने से पहले खड़े होते हैं। भाषा के लिए बच्चा पहले बड़बड़ाता है, फिर एक शब्द दो शब्द बनाता है, उसके बाद वार्म अप बनाता है। ऐसे ही बोल रहा है सीक्वेंस में चलती है हर चीज़ें, क्या करती है सीक्वेंस क्रम वाइज चलती है। जैसे बच्चा अगर चलना सीखता तो ये तो है नहीं कि डायरेक्टली वो चलने लग जाए, सबसे पहले वो क्या करेगा, धीरे धीरे अपने पाँव के सहारे घसीटना स्टार्ट करेगा, फिर वो थोड़ा खड़ा होना स्टार्ट करेगा, फिर किसी चीज़ का सहारा लेके एक दो कदम चलेगा, उसके बाद वो क्या करता है चलना सीखता है। ऐसे ही बोलना एकदम से बोलना शुरू नहीं कर देता, कुछ वर्ड्स बा बा आ बोलना सीखता है, फिर माँ फिर पाप, फिर वो क्या करता है कंटिन्यू बोलना स्टार्ट करता है। फिफ्थ हमारा आता है चरणता का सिद्धांत, जिसको हम बोलते हैं प्रिंसिपल ऑफ स्टेजिंग। वृद्धि एवं विकास के एक निश्चित चरण व क्रम में होती है, जो हम पहले पढ़ चुके हैं। यह सभी बच्चों में एक दर या फिर गति क्रम से नहीं बढ़ता है, प्रत्येक चरण अपने पूर्व के चरण पर निर्भर करता है। जैसे स्टेजेस होती है ना डिफरेंट डिफरेंट, जैसे पहले इन्फेंट होते हैं, फिर टोडलर होते हैं, फिर प्री स्कूल्स। जैसे पहले इन्फेंट शिशु जो हमारे एक से जीरो से एक साल के बच्चे होते हैं, पहले वो अपनी उस स्टेज को कंप्लीट करेंगे, फिर कहाँ जाएंगे टोडलर। देखो ये नीचे शिशु वाली अवस्था को पूरा करेंगे, फिर कहाँ जाएंगे हमारी टोडलर, टोडलर से हमारे प्री स्कूल, स्कूल, स्कूल से स्कूल गोइंग, फिर हमारे अडल्ट के अंदर। तो ऐसे क्या करते हैं स्टेज बाय स्टेज इनको क्या करते हैं कंप्लीट करते हैं। किसी एक चरण में किसी कारणवश वृद्धि विकास की दर कम हो जाता है तो आगे के सभी चरण प्रभावित हो जाते हैं। बाई चांस क्या हो रहा है, बच्चा टोडलर था, तीन साल, एक से तीन साल का बच्चा, बच्चे की कोई इंजरी हो गई है, फिर बच्चे को अच्छे से पोषण नहीं मिला तो बच्चा क्या हो गया, कुपोषण का शिकार हो गया। तो इस चरण में कमी आने की वजह से इफेक्ट जो आगे की जो इसके स्टेजेस हैं, चरण है, उनमें भी क्या करता है उसके वृद्धि और विकास में इफेक्ट पड़ता है। वृद्धि एवं विकास की दर अलग अलग चरणों तथा वृद्धि काल के अनुसार अलग अलग होती है। यहाँ तेज एवं धीमी वृद्धि के काल होते हैं। कुछ टाइम ऐसा होता है जब बच्चा जल्दी से क्या करता है, ग्रोथ करता है, कुछ ऐसा होता है बच्चा धीरे धीरे ग्रोथ करता है। शारीरिक वृद्धि मध्य अवस्था में कम तथा किशोर अवस्था में तीव्र होती है। शरीर की वृद्धि क्या बोल रहा है कि बाल अवस्था में तो क्या होगी उसकी कम होगी, लेकिन जो किशोर अवस्था अडल्ट हो जाएगा उसमें क्या हो जाएगी उसकी तेज़ी से होगी। मस्तिष्क नब्बे प्रतिशत विकास दो वर्ष तक हो जाता है। जब बच्चा क्या होता है टोडलर, उस टाइम तक ही उसका क्या हो जाता है ब्रेन का नाइन्टी परसेंट तक डेवलपमेंट हो जाता है। सीखने की क्षमता दो वर्ष तक अधिक होती है। जब बच्चा एक जीरो से दो साल तक का होता है ना, उस टाइम उसके अंदर बहुत सारी क्यूरियोसिटी होती है कि वो नई नई चीज़ों को क्या करे, सीखे, ठीक है।